हे जोस्तों वेलकम बाक टू दो चटपर्ट वाई टीवी मेरा नमे रायान आज की वीडियो में मैं एक मस्त जबर्दस गैजट की अन्बोक्सिंग करने वाला हूँ यह जो गैजट है टू इन वन गैजट है आप चाहे तो इसे एक Bluetooth speaker की तरह भी इस्तेमाल कर सकते हूँ और एक karaoke mic की तरह भी इस्तेमाल कर सकते हूँ यह आजाता है Zebronics की तरफ से और इसका नाम है Zev1 Wireless karaoke microphone अगर आप इसे खरीदना चाहते हो तो link मैंने नीचे description में दिया हुआ है वहाँ से जाकर आप चाहे तो इसे खरीद भी सकते हो दोस्तों basically इस तरह के जो karaoke mics होते हैं अगर आपको singing का shock है तो आपको इस तरह का mic जरूर से खरीदना ही चाहिए मेरको यह जो karaoke mic है काफी जादा impressive लगा खास तो रुपे इसकी जो build quality है यहीं से देखने पर पता चल जाती है कितनी जादा शांदार इसकी build quality होने वाली है तो चलो दोस्तों बिनावक्त वेश्ट के फटा फट से इसको मैं निकाल लेता हूँ यहां से इस तरह के जो microphones होते हैं आप छोटे मोटे kitty party इसमें use कर सकते हो या फिर कोई birthday party हो गई या फिर आपको कोई speech बगेरा देना है तो वहाँ पर भी आप इस तरह के जो karaoke microphones होते हैं use कर सकते हो तो इसको मैं यहां से open कर लेता हूँ दोस्तों आपने अभी तरह इस वीडियो पर like नहीं किया तो जल्दी से like करो चैनल को subscribe नहीं किया तो चैनल को ज़रू से subscribe करके घंटी दबाओ और all पर भी ज़रू से click कर देना ताके मैं जबी भी नई वीडियो डालो वो वीडियो आप सबसे पहले देख सको भाई साब काफी ज़ादा गजब की quality है इसकी फिलाल इसे मैं रख देता हूँ यहाँ पर इसके साथ क्या क्या चीज़े मिली है सारी चीज़े मैं आपको दिखा देता हूँ फटा फट से यह है इसकी user guide यह मिला है हमें एक aux cable यह हैं एक micro usb cable इसे charge करने के लिए volume की volume जो ए अप down यहां से आप कर सकते हो यहाँ पे पन भी कर सकते हो यह जो चार button है यहां से speaker दिया हुआ है से control कर सकते हो मालों तो यह ऑगर आप इसके दर कोई गाने सुन रहे हो तो यहां से song वग Tapos कर सकते हो songs connect कर सकते हो प्रीवस कर सकते हो यह से इसका mode भी चेंज कर सकते हो यहां पे बहुत भी बड़ा वाला speaker दिया व्या हूँ यह जो speaker है 3 Watt का speaker यहां पे लगाया गया है और यह उपर पूरी तरीके से Metal की Mesh दी हुई है और यह जो पूरा है rubber का बना हूँ है guys grip काफी बढ़िया देखने को मिलती है यहां पर और यहां उपर से आपको बात करना होता है तो यहां पर आपको दिख रहा हो गई इस माइक जो है इस तरह के होते है पर इसके अंदर उल्टा दिया हुआ क्यूंकि यहां पर एक speaker है तो यह जो पार्ट है सामने होना चाहिए इस तरह से हमें बात करना चाहिए यहां पर है इसका माइक्रोफोन और यह जो मैं शहीं पूरी तरीके से metal का है और काफी जादा premium quality का है यार यहां पर एक और चीज़ है मैं आपको दिखाता हूँ अगर इसको मैं हटा देता हूँ तो यहां पर हम लोग memory card लगा सकते हैं यहां से इसको charge कर सकते हैं यहां से aux cable भी लगा कर speaker में भी इसको connect कर सकते हैं तो जोस्तों basically इसको full charge होने में तकरिवन 4-5 घंटे लग जाते हैं अगर आप इसे एक बार full charge करते हों हो चुका है मेरे mobile से भी अभी connect हो चुका है तो अभी मैं आपको यहां पर कुछ बात चीद भी करके बताता हूँगा इस देखते हैं इसकी voice quality कैसी है दोस्तों इस karaoke mic को मैंने on कर लिया इसके अंदर हमें 2 modes मिलते हैं अभी मैंने इसे normal mode में डाला है तो पहले normal mode की जो sound quality है कैसी है वो चिक करते हैं हेलो दोस्तों mic check 123 अभी मैं आपसे जो बात कर रहा हूँ यह जो karaoke mic है normal mode के अंदर चल रहा है तो दोस्तों अगर आप इसको सहीं से use करना चाहते हो यह जो part है आपको आपके mouth के करीब रखकर बात करना होता है अगर आप इसे दूर रखके बात करोगे तो guys अवास जो है इसके अंदर सहीं से नहीं आती है आप आपके mouth के जितना करीब रखकर इसको use करोगे उतनी ज़्यादा loud sound सुनाई देती है तो यह रहा normal mode तो अभी इसको दूसरे mode में मैं आपको change करके बताता हूँ दूसरे mode में change करनी के लिए इसको जो है यह जो eco mode है इसको उपर कर देंगे हम लोग आप चाहे तो इसे कहीं पर भी set कर सकते हो मैं इसको full volume पर रख रहा हूँ तो दोस्तों यह है eco mode इको mode के अंदर होता क्या है जो आवाज है eco हो क्या दिया यानि कि re sound काफी जादा हता है तो bass भी काफी जादा हता है और इस karaoke माइक को eco mode में use करना कुछ अलगी experience होता है बिरको eco mode में जो use करना है इसे काफी जादा अच्छा लगता है eco mode में रखने के बाद इसमें जो loud में सहे काफी जादा बढ़ जाती है और आवाज भी जो है काफी अच्छी सुनाई देती है दो modes मैंने आपको चेक करके बता दी है एक और चीज़ है वो भी मैं आपको चेक करके बताता हूँ इसको जो bluetooth भी करें किस तरह से connect करना है स्मार्टफोन से और उसे किस तरह से use करना ये भी आपको बताता हूँ दोस्तों इस karaoke माइक को अभी मैंने मेरे स्मार्टफोन से connect कर लिया है तो इसको मैं चला देता हूँ यहाँ पर थोड़ी सी music तो यह कितना loud है मैं आपको बताऊँगा उसके बाद में इसके साथ हम एक और चीज़ भी कर सकते हैं वो भी करके बताऊँगा तो दोस्तों यह जो 2-in-1 gadget है एक number लगा मेरे को अगर आप इसे खरीदना चाहते हो तो link मैंने नीचे description में DIY वहाँ से जाकर आप चाहे तो इसे खरीद भी सकते हो especially guys इसकी जो build quality है काफी जादा OP लगी मेरे को आप खुद भी देख सकते हो कितना जादा solid नजर आता है यह gadget तो दोस्तों आपको यह 2-in-1 gadget कैसा लगा मुझे नीचे comment करके ज़रूर बता देना तो चलो दोस्तों अभी मैं दे देता हूँ shout out दोस्तों आज मैं दूंगा 10 लोगों को shout out तो यहाँ पे सबसे पहला नाम आ जाता है अदित्या, सल्मान खान, हयान तेजवानी, मानिक, कानहा, आरियन, एहमद जायद, जस्विन, रिशांक, मनोज तैंक्यू दोस्तों इतने अच्छे कमेंट करने के लिए और दोस्तों आपको भी चाहिए shout out तो इस वीडियो पर कर दीजे like नीचे कर दीजे comment, कमेंट करने के पाद आपका नाम भी जरू से type कर देना दोस्तों ताकि मैं आपको ही shout out दे सको नेक्स्ट वाली वीडियो में भी मैं 10 लोगों का नाम से लिट करूँगा जो भी आप एच्छे से comment करेंगे और इस वीडियो पर like करेंगे तो दोस्तों आज की वीडियो यहीं पर होती है एंड मिलता हूं आप समय नेक्स्ट वाली वीडियो में और इसी तरह कुछ धमाकेदार गैजेट के साथ तब तक के लिए बाई दोस्तों